हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Rojgar with Ankur Sharma में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है, इस वीडियो का टॉपिक होगा why battery water dry faster. ठीक है, टॉपिक का नाम है कि हमारा जो Battery है उस Battery का पानी, जो कि डीमिनरलाइज्ड वाटर हम या डिस्टिल वाटर भी बोल देते हैं, डीमिनरलाइज्ड वाटर जो हम यूज़ कर रहे हैं वो जल्दी क्यों सूख जाता है, इसके लिए क्या-क्या कारण हो सकते हैं, उन कारण को कैसे अवॉइड कर सकते हैं, इस टॉपिक पर आज की हमारी वीडियो रहेगी। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो जो हम आपको ज़रूर देंगे। ठीक है, वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों को शेयर कर देना। अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम टॉपिक। आज का जो हमारा टॉपिक है उस वीडियो में हम बताएँगे आपको पाँच रीज़न, जिन पाँच रीजन्स की वजह से आपकी Battery ड्राई हो सकती है। दोस्तों मैं आपको पहला रीज़न जो है, पहले सबसे पहले एक मेजर रीज़न बता देता हूँ, इसी पे बेस्ड होते हैं ज़्यादातर पॉइंट्स जो कि हमें ध्यान रखने होंगे। दोस्तों जो हमारा पानी सूखने के रीज़न होते हैं वो एक तो है हमारा हाई एम्पियर से चार्जिंग करना, ठीक है, मतलब कि ओवर चार्ज करना, जिसको हम बोलते हैं ओवर चार्ज करना। अब ये दो तरीके से हो सकता है, या तो हम हाई करंट से चार्ज करें या फिर हाई टाइम तक चार्ज करें, मतलब कि ज़्यादा टाइम तक चार्ज करें। दो रीज़न हो सकते हैं। पहला रीज़न है हाई एम्पियर से चार्ज करें, मतलब कि अगर Battery की कैपेसिटी है, मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि Battery की कैपेसिटी अगर हमारी सी है तो हम जो Battery को चार्ज करेंगे वो सी बाई टेन एम्पियर से ही चार्ज कर सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। और अगर हम सी बाई टेन से ज़्यादा एम्पियर से चार्ज करेंगे, ठीक है जी, तो उस केस में हमारी Battery का ड्राई होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है, Battery हमारी ड्राई होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएँगे इस केस में। तो अभी हम देखिए पहला पॉइंट ले लेते हैं। सबसे पहले इस पहले पॉइंट के अंदर हम आपको बताएँगे कि हमारी Battery क्यों ड्राई हो जाती है, ठीक है। तो पहले पॉइंट के अंदर जो हमारा रहेगा एज ऑफ Battery, ठीक है। देखिए दोस्तों, हमारी जो Battery है उसकी एक एज होती है, जैसे कि हमारी अगर नॉर्मल Battery है तो उसकी एज हमारी थ्री से फाइव इयर्स तक मानी जाती है, और जो हमारी सोलर की Battery है उसकी एज हमारी सेवन टू नाइन ईयर्स मानी जाती है, ठीक है। थ्री टू फाइव ईयर्स होती है हमारी नॉर्मल Battery की, और सेवन टू नाइन ईयर्स होती है हमारी कौन सी Battery की, जो कि हमारी सोलर की Battery है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें कंडीशन क्या होती है कि जो हमारी ज़्यादातर जो हमारी कंपनीज़ हैं, जैसे कि एक्साइड कंपनी हो गई और लीडर कंपनी हो गई, और भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं, ठीक है। तो ये दो कंपनी से हम लोग जुड़े हुए हैं, इसलिए हम आपको इसके बारे में बता रहे हैं, ठीक है। और भी बहुत सारी कंपनीज़ होती हैं, लेकिन हम इनके बारे में जो वारंटी होती है इनकी, वो हमारी ज़्यादातर थर्टी सिक्स मंथ की होती है, ठीक है। थर्टी सिक्स मंथ बोल सकते हैं या फिर थ्री ईयर बोल सकते हैं। तो हमारी जो वारंटी पीरियड है वो थ्री मंथ, थ्री ईयर का या फिर थर्टी सिक्स मंथ का होता है जनरली एक्साइड और लीडर की Battery के अंदर, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि मान लीजिए आपकी जब पाँच साल की Battery हो गई है तो उस टाइम पे Battery हमारी पड़ जाती है वीक। जो Battery की सेल्स हैं वो हमारी प्लेटें जो हैं वो हमारी वीक हो जाती हैं। उस केस में क्या होता है कि ये अनकंट्रोल्ड चार्जिंग कभी-कभी करने लगती है, या फिर इसके अंदर जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है हमारी वो हमारी मेंटेन नहीं हो पाती है। तो जब हमारी स्पेसिफिक ग्रेविटी मेंटेन नहीं हो पाएगी तो हमारी Battery जो है वो हमारी फ्लोट मोड में नहीं जा पाती है। फ्लोट मोड में नहीं जाएगी तो उस केस में क्या होता है कि हमारी Battery कंटिन्यू चार्जिंग लेती रहेगी। जब हमारी कंटिन्यू चार्जिंग लेती रहेगी तो उस केस में हमारी Battery का पानी ऑब्वियसली ड्राई होना ही है। कैसे ड्राई होना है? क्योंकि Battery जो हमारी है वो हो रही है चार्ज। जब चार्ज होगी तो Battery का जो वाटर है वो हमारा क्या करेगा, बॉयल करेगा। जब Battery का वाटर बॉयल करेगा तो बॉयल करने पे इसका क्या होगा, इवेपोरेशन, ठीक है। इवेपोरेशन जो होगा, इस इवेपोरेशन की वजह से ही हमारा जो पानी है वो हमारा सूख जाता है, ड्राई हो जाता है, ठीक है। तो पहला रीज़न तो इसकी एज होती है। एज हमारी एक पर्टिकुलर एज तक हमारी Battery पर्टिकुलरली काम करती है, वो भी एप्लीकेशंस पे बेस्ड होती है। हमारी नंबर ऑफ़ साइकिल भी उसकी डिफाइंड होती हैं कि मान लीजिए एक हज़ार साइकिल हैं या पाँच सौ साइकिल हैं। साइकिल का मतलब है चार्जिंग और डिस्चार्जिंग। एक बार चार्ज और एक बार डिस्चार्ज कर ली मतलब वन साइकिल कंप्लीट होगी। तो इस तरीके से नंबर ऑफ़ साइकिल्स भी हमारी डिसाइडेड होती हैं कंपनी के द्वारा, और एज जो है वो ईयर्स में डिसाइडेड होती है। नंबर टू जो हमारा फैक्टर है वो है दोस्तों Battery का इंटरनल रेजिस्टेंस। तो ये जो इंटरनल रेजिस्टेंस है इसको रीड करता है हमारा इन्वर्टर। तो दोस्तों इन्वर्टर का प्रॉब्लम क्या होता है, कभी-कभी इन्वर्टर जो है वो हमारा Battery का इंटरनल रेजिस्टेंस को रीड नहीं कर पाता है। जब हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस को रीड नहीं करेगा तो उस केस में प्रॉब्लम क्या आएगी, उस केस में प्रॉब्लम ये आएगी कि हमारी जो करंट है, जिस एम्पियर से हमें चार्ज करना है Battery को, वो किसके बेसिस पे डिसाइड होती है, वो हमारी जो करंट है वो हमारी is proportional to one by R, ठीक है। और जब हम Battery के इंटरनल रेजिस्टेंस को रीड नहीं कर पाएंगे तो इस केस में हम क्या करेंगे, Battery के जो करंट जिस एम्पियर से हमें चार्ज करना चाहिए Battery को वो भी हम रीड नहीं कर पाएंगे। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आएगी कि हमारी जो Battery की करंट है, मान लीजिए वो टेन एम्पियर हम कर सकते हैं मैक्सिमम, जैसे कि मैंने आपको बताया कैपेसिटी डिवाइडेड बाई टेन, जैसे कि मान लो हंड्रेड एम्पियर की हंड्रेड एम्पियर आवर की Battery है तो हंड्रेड बाई टेन मतलब टेन एम्पियर से हम चार्ज करना चाहिए। लेकिन मान लो कि इंटरनल रेजिस्टेंस उसका सही से रीड ना हो पाने के कारण, क्योंकि इन्वर्टर में कुछ प्रॉब्लम है, उसकी वजह से अगर हमारी Battery पंद्रह एम्पियर से चार्ज होने लगती है दस एम्पियर की जगह, तो उस टाइम पे क्या होगा कि Battery का जो हमारा टेम्परेचर है वो बढ़ेगा और Battery का टेम्परेचर बढ़ने से हमारी Battery का जो वाटर है वो Battery का वाटर हमारा ज़्यादा बॉयल करेगा और वो बॉयल करने की वजह से इवेपोरेशन होगा और इवेपोरेट होके हमारा जो पानी है वो भाप में बदल जाएगा और हमारा पानी वाटर लेवल कम हो जाएगा, ठीक है, वाटर लेवल कम हो जाएगा। तो एक रीज़न ये भी हो सकता है जो कि हमारा Battery की इंटरनल रेजिस्टेंस को सही से रीड ना कर पाने के कारण हो जाता है, ठीक है। तीसरा जो पॉइंट है हमारा दोस्तों इसमें ये है कि हमारा जो Battery है उसकी एक ए एच कैपेसिटी होती है। मान लीजिए हमारी जैसे कि हंड्रेड ए एच हो गई, वन फिफ्टी ए एच हो गई और टू हंड्रेड ए एच हो गई, ठीक है, ये हमारी कोई Battery की कैपेसिटी रेंज है। अब दोस्तों इस केस में मान लीजिए प्रॉब्लम ये हो जाती है कि कोई इन्वर्टर है, उस इन्वर्टर के लिए आपको बताया गया कि आपको जो रेंज यूज करनी है वो हंड्रेड से लेके और टू हंड्रेड ए एच तक यूज़ करनी है, ठीक है। Battery जो यूज़ करनी है आपको हंड्रेड ए एच से लेके दो सौ ए एच तक यूज़ करनी है। आपने क्या किया वहाँ पे, आपने नाइन्टी ए एच की या फिर अस्सी ए एच की हंड्रेड से कम की कोई भी Battery उठा ली और इस Battery को आपने यूज़ करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम क्या आएगी, मान लीजिए मैंने आपको बताया था कि जो इन्वर्टर डिज़ाइन होते हैं वो हमारे Battery के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन होते हैं कि इतने एम्पेयर आवर की Battery है तो उसके साथ इतने के वी ए का हमें इन्वर्टर लगाना पड़ेगा। अब मान लो यहाँ पे हंड्रेड से टू हंड्रेड ए एच की Battery चाहिए थी, लेकिन आपने लगा दी एट्टी ए एच की Battery. अब दोस्तों यहाँ पे जैसे कि दस एम्पियर से चार्ज करेगा वो तो इन्वर्टर, ठीक है, हंड्रेड ए एच की मान के, या उससे ज़्यादा से भी चार्ज कर सकता है। आपने कैपेसिटी कितनी ली एट्टी एच, तो यहाँ पे आठ एम्पियर से करना चाहिए उसको चार्ज। और जब आठ एम्पियर से चार्ज करना चाहिए और दस एम्पियर से करने लगेगा तो उस केस में क्या होगा, Battery हमारी हीट करेगी फिर से। Battery हीट करने की वजह से Battery का हमारा फिर से डिहाइड्रेशन हो जाएगा। डिहाइड्रेशन बोलते हैं, इवेपोरेशन बोलेंगे, ठीक है। डिहाइड्रेशन का मतलब वही है, पानी सूख जाएगा, ठीक है। तो Battery का हमारा पानी सूखेगा इसकी वजह से भी। तो एक ये भी रीज़न हो सकता है, आपको जो कैपेसिटी है वो बहुत ध्यान से देख के लेनी है। Battery और इन्वर्टर की कैपेसिटी आपके मैचिंग होनी चाहिए, तभी वो सही से ऑपरेट हो पाएगा। दोस्तों उसके अलावा जो फोर्थ पॉइंट है हमारा, इस फोर्थ पॉइंट में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, Battery की जो कैपेसिटी होती है वो हमारी टेम्परेचर से भी बहुत इफ़ेक्ट होती है। जो हमारा टेम्परेचर है रूम का, उस टेम्परेचर को मेंटेन रखना चाहिए हमेशा। तो हमारी जो Battery है और इन्वर्टर है वो ऐसी जगह पे रखे होने चाहिए जहाँ पे एयर आ सके, ठीक है, वेंटिलेशन का प्रॉब्लम ना हो, ठीक है जी, वेंटिलेशन प्रॉपर हो सके। तो ऐसी जगह पे हमें अपने इन्वर्टर और Battery को रखना है।
ठीक है? तो हमें यहाँ पे क्या ध्यान रखना होगा कि हमारा जो टेम्परेचर है, जिस रूम में या जिस जगह पे हमारा Battery बैंक रखा हुआ है, उस जगह का टेम्परेचर हमारा प्रॉपर होना चाहिए, ज़्यादा हाई टेम्परेचर ना हो, ठीक है? तो इस पॉइंट का भी हमें ध्यान रखना होगा, ये पॉइंट नंबर फोर। और पॉइंट नंबर फाइव जो कि हमारे बहुत सारे लोगों की गलती होती है, वो ये है कि ज़्यादातर जो मैंने ये दुकानदार से भी फीडबैक लिया हुआ है Battery के बारे में, तो उन्होंने भी यही बताया कि हमारी बहुत बार ऐसा होता है कि लोकल ब्रांड जो हैं वो हमें बताते हैं कि 200 हंड्रेड एच की Battery है, उस पर स्टिकर जो लगा होगा वो 200 हंड्रेड एच का लगा होगा, लेकिन एक्चुअल में वो 150 एच की Battery होती है, ठीक है। उसमें सिर्फ स्टिकर हमारा 200 हंड्रेड एच का लगा होता है, लेकिन एक्चुअल में जो वो Battery है वो 150 एच की है, लेकिन आप उसको यूज़ कर रहे हो 200 हंड्रेड एच समझ के। तो इस केस में क्या करोगे आप उसको सी बाई टेन से मतलब कि ट्वेंटी एम्पियर से उसको चार्ज कर रहे होगे, जबकि उसको तो फिफ्टीन एम्पियर से चार्ज करना चाहिए। तो दोस्तों इस केस में भी आपको प्रॉब्लम आएगी। आपको क्या करना चाहिए, आपको हमेशा ब्रांड की Battery लेनी चाहिए, जो भी ब्रांड है, जैसे कि एक्साइड एक ब्रांड है, ठीक है, और भी बड़े अच्छे अच्छे ब्रांड हैं, तो उन सब की ब्रांड की Battery लेनी चाहिए। जैसे लीडर का भी अभी ब्रांड ठीक है, नॉर्मल है, बहुत अच्छा भी नहीं मान सकते, बट एक्साइड का हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है, एक्साइड का बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है। तो हमें जो Battery है वो ब्रांड की लेनी चाहिए, लोकल Battery ना उठाएं, ठीक है। एटलीस्ट लीडर भी ब्रांड है, तो बाकी लोकल जो ब्रांड बना लेते हैं ना, इधर उधर के ऐसे ही प्लेट्स जोड़ के बना के दे देते हैं, उनसे कभी Battery ना लें। उसका रीज़न ये होता है क्योंकि वो उस पर जो लिख के देते हैं ना टू हंड्रेड एच, वो एक्चुअल में टू हंड्रेड एच नहीं होती है, ठीक है, ना उसकी कोई प्रॉपर टेस्टिंग होती है। तो इन सब रीज़न की वजह से वो हाई करंट पे चार्ज होती है और Battery का जो पानी है वो हमारा सूख जाता है और Battery हमारी बहुत जल्द ख़राब हो जाएगी, क्योंकि जो Battery का पानी है वही उसका मेन कंपोनेंट माना जाता है। जब तक Battery के अंदर पानी रहेगा तो वो सही से बिहेव करती रहेगी, सही से यूज़ कर पाएंगे। जैसी Battery का पानी ड्राई होता है उसके बाद उसकी जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो डाउन होने लगती है और Battery हमारी ख़राब होने लगती है। तो दोस्तों मैं मानता हूँ कि आपको पांचों पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अभी भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर पूछिएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लीजिए। बाकी दोस्तों को वीडियो शेयर और लाइक कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.